नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में मैट्रिक, इंटर समेत नौवीं, ग्यारहवीं की परीक्षा मार्च में। Jharkhand में जैक द्वारा आयोजित दसवीं और बारहवीं की परीक्षा मार्च में होगी। इसके बाद नौवीं व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा होगी। सभी परीक्षा एक टर्म में होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में पत्र भी जारी कर दिया है। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा में चालीस प्रतिशत अंक के प्रश्न बहुविकल्पी होंगे, जिसकी परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी। वहीं चालीस प्रतिशत अंक के प्रश्न लघु उत्तरीय व दीर्घ उत्तरीय होंगे। यह परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी। वहीं बीस प्रतिशत अंक का अतिरिक्त मूल्यांकन होगा। परीक्षा के लिए जेसीईआरटी एक सेट मॉडल प्रश्न पत्र तैयार कर उसे जैक को भेजेगा। बता दें, आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की परीक्षा वर्ष 2020 के पैटर्न पर ही होगी। एक साथ दो से तीन विषय की परीक्षा ली जाएगी। वहीं ओलंपियाड परीक्षा बोर्ड परीक्षा के बाद होगी। परीक्षा अगले शैक्षणिक सत्र शुरू होने से पूर्व होगी। इसके लिए जेसीईआरटी क्वेश्चन बैंक भी तैयार करेगा। इसमें अधिक से अधिक प्रश्न को शामिल करने को कहा गया है। कक्षा आठ तक के पाठ्यक्रम में Jharkhand से संबंधित ऐतिहासिक एवं भौगोलिक जानकारी शामिल की जाएगी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक शाम चार बजे से शुरू। Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज शाम चार बजे से शुरू हो गई है। धुरवा स्थित प्रोजेक्ट भवन में आयोजित इस बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। दीपावली के मद्देनजर सरकार आमजन को लेकर कोई बड़ा ऐलान कर सकती है। इस बैठक में अलग अलग मंत्रालय के मंत्री, विभागीय सचिव, मुख्य सचिव और मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव शिरकत करेंगे। गौरतलब है कि बीते कुछ कैबिनेट मीटिंग्स में Jharkhand की Hemant सरकार ने कई अहम और उल्लेखनीय ऐलान किए हैं। इसमें उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीयता परिभाषित करने का भी प्रस्ताव, वहीं ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण लागू करने का प्रस्ताव अहम है। इसके अलावा सरकार ने आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के मानदेय में वृद्धि जैसा बड़ा कदम भी उठाया था। Jharkhand में 25 से 27 तक बारिश की संभावना। Jharkhand में मानसून की विदाई हो चुकी है, लेकिन दिवाली के दिन 24 अक्टूबर से चक्रवात का असर दिख सकता है, जबकि 25 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक कहीं बारिश का आसार है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी हो गई है। एक जून 2022 से 20 अक्टूबर तक Jharkhand में मानसून की बारिश 910.3 मिलीमीटर हुई थी। हालांकि एक जून 2022 से 30 सितंबर 2022 तक 817 मिलीमीटर बारिश हुई। वहीं 1 अक्टूबर 2022 से 20 अक्टूबर 2022 तक तिरानवे मिलीमीटर बारिश हुई है। वैज्ञानिक श्री आनंद ने कहा है कि 24 अक्टूबर को बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव वाला क्षेत्र बन रहा है, जो चक्रवात का रूप ले सकता है। फलस्वरूप 24 अक्टूबर दिवाली को आकाश में बादल छाए रहेंगे। हालांकि यह चक्रवात बंगाल के रास्ते बांग्लादेश जा रहा है। इसका आंशिक असर Jharkhand के दक्षिणी हिस्सों में पड़ेगा। इससे Ranchi समेत चाईबासा, जमशेदपुर में 25 अक्टूबर को हल्की बारिश हो सकती है।
Jharkhand डीजीपी ने शहीद जवानों को दी श्रद्धांजलि। Jharkhand पुलिस परिवार के द्वारा शुक्रवार को Ranchi में पुलिस संस्मरण दिवस मनाया गया। देश की रक्षा करने वाले वीर शहीद जवानों को राजधानी Ranchi सहित पूरे प्रदेश में श्रद्धांजलि अर्पित की गई। राजधानी में जैप ग्राउंड, पुलिस लाइन और सीआरपीएफ कैंप सहित कई स्थानों पर पुलिस अधिकारियों और जवानों ने शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। Jharkhand में इस वर्ष नक्सलियों से लोहा लेते हुए तीन जवान शहीद हुए हैं, जिन्हें डीजीपी नीरज सिन्हा सहित तमाम वरिष्ठ अधिकारियों ने श्रद्धांजलि दी। बता दें, 21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत के लद्दाख के हॉट स्प्रिंग में चीनी सेना के आक्रमण में सीआरपीएफ अधिकारी कर्म सिंह अपने 20 साथियों के साथ शहीद हुए थे। इस घटना के बाद से हर साल 21 अक्टूबर को पुलिस संस्मरण दिवस मनाया जाता है। Ranchi में सीरम टोली फ्लाईओवर के लिए जमीन चिन्हित। Ranchi में सीरम टोली फ्लाईओवर के लिए जमीन चिन्हित कर ली गई है। इसके लिए करीब एक एकड़ जमीन ली जाएगी। Ranchi शहर और अरगोड़ा अंचल के मौजा सीरम और डोरंडा के वार्ड नंबर 14, 15 और 44 की थाना संख्या 210 और 223 की जमीन ली जाएगी। कुल 26 लोगों या संस्था से जमीन लेनी है। जिस कंपनी को इसकी जिम्मेदारी दी गई है उन्होंने काम शुरू कर दिया है। विभाग की माने तो भू अर्जन की दिशा में जल्द ही कार्रवाई की जाएगी। फ्लाईओवर का निर्माण सीरम टोली चौक के आगे से मौजा फ्लाईओवर होते हुए राजेंद्र चौक और मेकन चौक तक होगा। इसका काम एल एन टी कंपनी को दी गई है। Jharkhand के चार नगर निकायों में होल्डिंग टैक्स वसूली पर रोक। Jharkhand के चार नगर निकायों झुमरी तिलैया नगर परिषद, डोमचांच नगर परिषद, मानगो नगर निगम और जुगसलाई नगर परिषद में होल्डिंग टैक्स की वसूली पर रोक लगाई गई है। राज्य भर में की गई होल्डिंग टैक्स वृद्धि के बाद निकायों में लगभग तीस प्रतिशत तक की वृद्धि दर्ज की गई, लेकिन टैक्स वृद्धि का फॉर्मूला लागू करने के बाद उक्त चारों नगर निकायों के टैक्स में लगभग 200 प्रतिशत की बढ़ोतरी हो गई है। इस कारण से टैक्स वसूली पर रोक लगाते हुए मामले की जांच के लिए कमेटी गठित करने का फैसला लिया गया। सुडा के निदेशक की अध्यक्षता में जल्द ही कमेटी गठित की जाएगी। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई बैठक में मानगो, जुगसलाई, डोमचांच और झुमरी तिलैया नगर निकायों के होल्डिंग टैक्स में हुई अप्रत्याशित वृद्धि पर चर्चा हुई। नगर निकाय चुनाव बगैर ओबीसी आरक्षण के कराने पर बीजेपी ने साधा निशाना। Jharkhand नगर निकाय चुनाव में ओबीसी को आरक्षण न देने को मुद्दा पर भाजपा ने Hemant सरकार को घेरा है और उस पर पिछड़ा विरोधी होने का आरोप लगाया। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि Hemant सरकार पिछड़ा विरोधी है, यह सरकार हर मोर्चे पर विफल रही है। पंचायत चुनाव में तिरपन फीसदी भाजपा समर्थित उम्मीदवार जीतकर आए हैं, इनमें पिछड़ों की संख्या सर्वाधिक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांव, गरीब, किसान और पिछड़ों के हितों के लिए काम किया। प्रदेश अध्यक्ष श्री प्रकाश ओबीसी मोर्चा द्वारा राजभवन के समक्ष राज्य सरकार के खिलाफ आयोजित धरना पर बोल रहे थे।
जेबीवीएनएल के अतिरिक्त बिजली खरीदने पर केंद्र की रोक। केंद्र सरकार ने जेबीवीएनएल के पीक आवर में अतिरिक्त बिजली खरीदने पर रोक लगा दी है। वहीं डीवीसी को भी 10 प्रतिशत बिजली कटौती का निर्देश दिया गया। इसकी बड़ी वजह है जेबीवीएनएल ने डीवीसी को वर्तमान बिल का भुगतान नहीं किया है। वर्तमान बिल के भुगतान में 45 दिनों के विलंब होने पर केंद्र सरकार इलेक्ट्रिसिटी रूलर्स 2022 के तहत रोक लगा देती है। यह नियम जून 2022 से लागू है। बता दें, जून में ही केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने सभी राज्यों के मुख्य सचिव को पत्र भेजकर इसकी जानकारी दी थी। यह भी कहा था कि पूर्व के जो भी बकाया है उसका भुगतान अविलंब कर दे। वहीं वर्तमान बिल के भुगतान में विलंब होने पर धीरे धीरे बिजली कटौती शुरू कर दी जाएगी। इसकी अद्यतन स्थिति केंद्र सरकार की प्राप्त पोर्टल पर दी जाती है। स्कूल बच्चे के जेब में मोबाइल की बैटरी फटी। रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड अंतर्गत कोजू क्षेत्र के एक स्कूल में शुक्रवार को मोबाइल फोन के साथ उपयोग होने वाला एक कॉर्डलेस माइक में लगने वाली बैटरी जेब में ब्लास्ट होने से एक छात्र गंभीर रूप से जख्मी हो गया। स्कूल प्रबंधन समिति के सदस्यों व शिक्षकों ने उसे आनन फानन में छात्र को स्थानीय नर्सिंग होम में इलाज के लिए भर्ती कराया। जानकारी के अनुसार आदर्श राजकीय मध्य विद्यालय कुजू के कक्षा सप्तम में अध्ययनरत कुजू बस्ती निवासी ओमी गुप्ता तेरह वर्षीय पिता जितेंद्र गुप्ता माइक में लगने वाली बैटरी लेकर विद्यालय गया था। घटना में छात्र ओमी गुप्ता के दाहिने ओर की कमर से लेकर घुटने तक का पिछला हिस्सा बुरी तरह जल गया है। मानवाधिकार आयोग ने रांची पुलिस को लगाई फटकार। राज्य मानवाधिकार आयोग ने रांची पुलिस, खासकर एसपी सिटी रांची के विरुद्ध कड़ी टिप्पणी की है। आयोग ने कॉल रिपोर्ट में लिखा है कि यह दुखद है कि आयोग के दो दो पत्रों पर पुलिस ने अब तक कोई रिपोर्ट दाखिल नहीं की। इस मामले में आयोग संबंधित पदाधिकारियों के विरुद्ध कानूनी सम्मत कार्रवाई भी कर सकता है। आयोग ने आगे यह भी लिखा है कि अगर एक दिसंबर तक एसपी सिटी के माध्यम से पूरे प्रकरण में रिपोर्ट नहीं जाती है तो 2 दिसंबर को प्रस्तावित सुनवाई के दिन संबंधित अधिकारी को आयोग के सामने सशरीर उपस्थित होने का आदेश भी जारी किया जा सकता है। जेल में ही मनेगी आईएएस पूजा सिंघल की दीपावली। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की जमानत पर Jharkhand हाईकोर्ट में आज सुनवाई हुई। यह मामला जस्टिस अंबुजनाथ की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध था। पिछली सुनवाई के दौरान ईडी की ओर से जवाब दाखिल कर दिया गया था। निचली अदालत से जमानत नहीं मिलने के बाद पूजा सिंघल ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल कर जमानत दिए जाने की गुहार लगाई है। अब निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की दिवाली जेल में ही मनेगी। फिलहाल उन्हें जमानत के लिए इंतजार करना होगा। उनकी जमानत याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में सुनवाई टल गई है। अब इस मामले में तीन नवंबर को सुनवाई होगी।
Jharkhand में डॉक्टर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर सामूहिक इस्तीफा की दी चेतावनी। सरकारी चिकित्सक शुक्रवार से आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना से संबंधित कार्य का बहिष्कार करेंगे। Jharkhand हेल्थ सर्विसेज एसोसिएशन के आह्वान पर चिकित्सक सरकारी अस्पतालों में इस योजना के तहत मरीजों का इलाज नहीं करेंगे, न ही बायोमेट्रिक उपस्थिति बनाएंगे। झांसा ने चेतावनी भी दी है कि यदि पंद्रह दिनों के अंदर स्वास्थ्य विभाग की ओर से चिकित्सकों के हितों के विरुद्ध जारी अधिसूचनाओं को निरस्त नहीं किया गया तो वे अनिश्चितकालीन हड़ताल व सामूहिक इस्तीफा पर विचार करेंगे। सरकारी चिकित्सक प्राइवेट प्रैक्टिस पर रोक तथा बीमारी की स्थिति में छुट्टी की मंजूरी मेडिकल बोर्ड के अनुशंसा पर मिलने के स्वास्थ्य विभाग के आदेश का विरोध कर रहे हैं। झांसा के सचिव डॉक्टर मृत्युंजय सिंह ने कहा है कि राज्य सरकार चिकित्सकों को एनपीए नहीं देती है, इसलिए प्राइवेट प्रैक्टिस पर किसी तरह का प्रतिबंध मंजूर नहीं होगा। उन्होंने कहा है कि सरकारी चिकित्सकों को पिछले चार वर्षों से कोई प्रोन्नति भी नहीं मिली है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.